जैस्रीक रश्न मित्रों मित्रों आज आपको हम बताने जा रहें देनिक राशी फल दिनांक 23 जून 2022 गुरु वार के दिन का तो आज के देनिक राशी फल के अनुसार आज शुब ग्रहों की द्रश्टी वा भगवान विश्णू जी की करपा से आज बारा में से छे राशीयों के बिगड़ हुए काम बनेंगे इन छे राशी वालों में आज है मेश, मित्वन, करक, तुला, व्रश्चिक और कुम्भराशी वाले लोग वही अन्य राशीयों को आज मिले जुले परिणाम मिलेंगे तो मित्रो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल एश्ट्रो गुरुजी में यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ये दिन नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकान को अवश्य दबाएं जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे आप नित्य का राशी फल नहीं नहीं ग्यानवरधक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करती रहें तो आज आशारमा सुकरश्ण पक्ष की दसमी तिथी है गुरुवार का दिन है आज दिन की सुरवात रेवती नक्षत्र से होगी और मीन राशी में चंद्रमा का संचरन होगा आज सुर्योदे प्राता काल पांच बच के चोविस मिनिट पर होगा और सूर्यास्त साम के 7 बच के 22 मिनिट पर होगा आज राहुकाल दोपहर 2 बच के 7 मिनिट से आरंब हो करके अपरान काल 3 बच के 52 मिनिट तक राहुकाल रहेगा तो आज राहुकाल के दुरान आप कोई भी शूब मांगलिक व नया कार्य आरंब नहीं करें इस समय उदि में किसी भी नई वस्तो की खरीदारी करने से भी बचें और आज दिशा सूल रहेगा दक्षण दिशा में तो आज के दिन आप दक्षण दिशा की और मुख करके कोई भी शूब मांगलिक व नया कार्य आरंब नहीं करें दक्षिन दिषा की यात्रा से भी आप बचें यदि यात्रा करना आज आपके लिए अतियावश्यक हो तो अपने इस्ट देवता की सृद्धा पूरवक पूजा अराधना करके या इस्ट देवता के नाम मंतरों का अधिक साधिक संख्या में जाब करके यात्रा आप कर सकते ही और आज का सर्वसरेष्ट अतीसरेष्ट महुर्त अभी जीत महुर्त आरंब होगा प्राता काल 11 बज के 55 मिनिट से आरंब हो करके दोपार 12 बज के 51 मिनिट तक सर्वसरेष्ट वशूब महुर्त रहेगा इस महुर्त में आप कोई भी शुब मांगलिक व नया कार्य आरंब कर सकते ही या किसी भी नई वस्तू की खरीदारी आप करना चाहते ही तो इस स्रेष्ट महुर्त में आप कर सकते ही तो अब जानी अपनी जन्म राशी के नुसार आज आपके भागे के सितारे क्या बोलते ही और आज के दिन आपको अपनी राशी के नुसार क्या खास उपाई करना चाहिए जिससे की दिन आपका शुब रहे और कारे छेतर में भी आपको सफल तामिले तो मेस राशी से आरंब करते ही मेस राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा क्या आज आपक प्रभावित होंगे और आपकी मेहनत से कठिन कारियों को आसानी से आप पुरा कर लेंगे कामकाज में अच्छा मुनाफ़ा आपको मिलेगा स्वास्त बहतर रहेगा आज आपको भाग्य का साथ 80% प्राप्त होगा आज आपका भाग्यशाली अंक चार है शुबरंग आपका लाल रंग है लाल रंग का प्रयोकारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारी में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से ही प्राताहकाल इसनान करने के पस्चाद प्रशब राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज आपको अपनी सोच और व्यभार को संतुलित रखना चाहिए आभूशन और वस्त्र खरीदने का अच्छा दिन ही और बिजनेस में नए प्रयोग करने से आगे बढ़ने का अवसर आपको मिलेगा किसी तरह की कोई चुनोती आपके सामने आज आ सकती है उसका सामना अवश्य करें विद्यार्तियों को पड़ाई पर ध्यान देना चाहिए मन में प्रसनता रहेगी प्रेम संबंदों में समयदन सीलता देखने को मिलेगी आज सोच समझ करके बोलें आज आज आपको भाग् आज को विश्य लाप की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारे में विश्य सफलता पाने के लिए आपका विश्य उपाई इस प्रकार से है कि प्राताहकाल इस नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारण जी के मंदिर में पीली मिठाई अर्पित करे तुलसी दल च करकार से लहेगा कि लोग आज खुद को सावित करके दिखा देंगे मिथुन रासी के लोग काफी आगे रहेंगे किसमत के सहारे आपको कोई बड़ी उपलब्दी हांसिल हो सकती है किसी अच्छी जगह घुमने फिनने का अवसर आपको मिल सकता है आपने उपर से काम का बोज किसी से सेयर करके थोड़ा हलका महसुस कर पाएंगे दिन की सुरवात प्रसंदता के साथ होगी आज वियापारी वर्ग को विशेश उरुप से अच्छे लाब की प्राप्ती होगी धनलाब के योग बनेंगे आज आपको भाग्यकासाथ 85 प्रतिसतर प्राप्त होगा आज भाग्यशाली अंक दो हें शुबरंग आपका बेंगनी रंग हैं बेंगनी रंग का प्रियो कारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाब की प्राप्ती होगी तो आज के दिन कारी में विशे सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प अगले राशी है करक, करक राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, कि आज का दिन काफी मेहनत भरा हो सकता है, व्यावसाइक गती विदियों में सुधार आएगा, पुराने समय को भूल करके आगे बढ़ेंगे तो काफी सफलता मिलेगी, किसी भी अनबन को जल्दी ही सुल जाने की कोशिश करें, महिलाओं का दिन घर के कामकाज में व्यतित होगा, अपने मित्र या परिचित से मुलाकात के योग बनेंगे, जिससे दिन आपका शुब रहेगा, आज आपको भाग्यका साथ 90 प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका भाग्यशा काल इसनान करने के पश्चात, पीले वस्तर में चने की दाल रख करके पीपल के वरक्ष के पास अरपित करें, यथा शक्ति परिक्रमा करके, ओम ब्रहस पतियनमा इस महा मंतर का जाप करें, इसा करने से कारी में आपको अच्छी सफलता मिलेगी, अगली रासी है सिम्ह, सिम कारी करने का अउसर भी आपको मिलेगा, आपकी सलाह पर चलकर कोई अच्छे छेतर में प्रगती हांसिल करेगा, आज सेहत आपकी सामाने रहेगी, सोच योजना बद्द रहने वाली है, इसलिए कामकाज में आज आपको सफलता के योग बनेंगे, आज आपको भाग्यकासा पिचोतर प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका भाग्यशाली अंक दस है, शुबरंग आपका बेंगनी रंग है, बेंगनी रंग का प्रियोक कारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशिश लाप की प्राप्ती होगी, तो आज के दिन कार्य में सफलता मिलेगी, अगले राशी है कन्या, कन्या राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, आज का दिन मोज मस्ती में व्यतित होगा, आपकी छवी और अधिक मजबुत होगी, संपर्क और संबंदों से लाव प्राप्त करने में काफी सफल रहेंगे, अ वास्त आम तोर पर आपका बहतर रहेगा, आज आपको भाग्यका साथ 80% प्राप्त होगा, आज आपका भाग्यशाली अंक साथ है, शुवरंग आपका नीला रंग है, नीले रंग का प्रियोकारी छेत्र में आज अधिक सदिकाप करेंगे, तो आपको विशेश लापकी प इसा करने से कारे में आपको अच्छी सफलता मिलेगी, अगली राशी ही तुला, तुला राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, आपके परिवार में हर्शोल लास रहेगा, लोहे की धातु का कारोबार करने वालों के लिए समय बहतर है, आपको कठिन इस्तितियों का डट करके सामना करें, आज का दिन वैसे उत्साहा से भरा रहेगा, आज आपको भाग्यका साथ असी प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका भाग्यशाली अंक चार है, सुबरंग आपका सफेद रंग है, सफेद रंग का प्रयोकारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाप की प्राप्ती होगी, तो आज के दिन कारे में विशेश सफलता पाने के लिए, आपका विशेश उपा इस प्रकार से है कि प्रातहकाल इसनान करने के पश्चाद भगवान स्री लक्ष्मी नाराण जी की स्रद्धा प्रकास रहेगा, आज अपनी अपेक्छाओं को संतुलित रखना बहतर रहेगा, कुछ लोग परिवार में अपनी बात सावित करने के लिए आतुर भी आज रहेंगे, किसी आउट डोर एक्टिविटी में आज हिस्सा ले पाएंगे, कामकाश से संबंदित अच्छे और व शुब रंग, आपका जामुनी रंग हैं, जामुनी रंग का प्रयोंग कारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लाब की प्राप्ति होगी, तो आज़ के दिन कारे में विशेर सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपाई इस प्रकार से हिं, प्राता हकाल इसनान करने के पस्चाद पीपल के वरक्षे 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 के पस्चाद प आज आपको बड़ों से सम्मानव सहयोग पूर्ण रूप से मिलेगा दूसरों से आगे निकलने के इच्छा तेज हो सकती हैं आर्थी किस्तिती में कुछ बड़े बदलाव होने के योग हैं व्यापार में अनुभो महत्तुपूर्ण रहेगा आज गलतियां दोहराने से आप को बचना चाहिए जीवन सांती के साथ अच्छा समय वितित करेंगे आपके अंदर जो बोलने की कला है वहाँ आपको किसी भी छेतर में काम्याबी के शिकर पर पहुंचाने में काफे मददगार होगी आज आपको भाग्यकासा 85 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका इसनान करने के पश्चाद भगवान स्री लक्ष्मी नरण जी के सामने पिली मिठाई और पिले फल अरपित करें तुलसी दल चड़ा करके ओम नमो नाराय नाय नमा इस महा मंतर का जाप करें इसा करने से कारे में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगली राशी है मकर मकर र इसी नए परिवर्तन के लिए तैयार आप रखें आज भाग्य का साथ आपको मिलेगा आपका अपने मित्र परीचितों के साथ अच्छा समय वितित होगा आज आपको भाग्य का साथ 80% प्राप्त होगा आज आपका भाग्यशाली अंक 5 है शुब रंग आपका बादामी र लक्ष में कच्चा दूद अरपित करें शुद दगीं का दिया जला करके चने की दाल अरपित करें ओम ब्रहस पतिये नमा इसमाह मंत्र का जाप करें इसा करने से कारे में आपको अच्छी सफलता मिलेगी अगले राशी है कुम्भ राशी वालों के नुसार आज का दिन इस मित्र या परिवार के लोगों के साथ आपकी अच्छी यात्रा के योग बन सकते हैं एक दूसरे के साथ अच्छा समय वेतित होगा नौकरी आदी में प्रमोशन वा संबान की प्रापती होगी आज आज आपको भाग़िका साथ 90 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका परिवार के किसी मामले पर अपनी पकड़ बना करके रखने के आवशकता रहेगी। और इस रासी के लोगों को आमदानी में बड़ोतरी होगी। कहीं से अचानक धनलाव या उपहार आपको मिल सकता है। आपको अपनी मेहनत और समझदारी से जीवन को सुखमई बनाने में काफी मदद मिलेगी। आज आपको भाग्यका साथ 80% प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक एक हैं। शुबरंग आपका लाल रंग हैं। लाल रंग का प्रेव कारी छेतर में आज अधिक सदिक आप करेंगे तो आपको विशेश लापकी प्राप्ती होगी। तो आज के दिन कारी में विशेश सफलता पाने के लिए आपका विशेश उपा इस प्रकार से ही। झाल ट्ग्झ के दापकी टैदी बीता थैसे बाता हैं। यह ब agreement, तो आपका विशेश आपका विशेश एक्ट, तो आपका विशेश, बिलagen का तो प्रापका यह दिराता हैं। झाल झाल